Hello students, today discuss new chapter acid base and salt. आज हम एसिड Base और salt के बारे में बात करेंगे कि एसिड क्या होता है, Base क्या होता है और salt सोल्यूशन क्या होता है। <clears throat> ऐसे आपने जो है आपको ये चीज़ पता होगा, याद होगा कि that the sour bitter taste food are due to acid और Base. कोई भी फूड जो है बिटर या फिर सावर आता है उसका टेस्ट होता है, इसलिए क्योंकि उसमें कोई एसिड या Base प्रेजेंट होता है। या फिर आप ये भी जानते हैं कि जब कोई भी चीज़ कलर चेंज करता है तो वो भी एसिड और Base की ही वजह से करता है। जैसे हम अगर बात करें एसिड का तो वो जो है कलर चेंज करता है ब्लू लिटमस टू रेड, और जब यही Base होता है तो वो बिटर होता है और वो चेंज कलर करता है red litmus to blue colour change करता है। तो सिंपल सी बात है, अगर हम बात करें किसी एसिड का तो एसिड का मतलब वो होता है कि जो एच प्लस आयन को दे या जो एच प्लस आयन होता है उसे रिलीज करता है उसे हम एसिड बोलते हैं, और जिसमें ओ एच माइनस आयन होता है उसे हम Base बोलते हैं। और जब किसी एसिड का Base के साथ रिएक्शन कराते हैं तो वहाँ पर salt का फॉर्मेशन होता है। एक तो ये भी तरीका है एसिड और Base पहचानने का। फिर यहाँ पर कुछ लेबोरेटरी मेथड में दिया हुआ है। अब यहाँ पर क्या है कि आप कलेक्ट करो किसी एक सोल्यूशन को लेबोरेटरी में, जैसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड हो गया, सल्फ्यूरिक एसिड, नाइट्रिक एसिड या फिर एसिटिक एसिड ले लो, या सोडियम हाइड्रोक्साइड ले लो, या फिर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ले लो, या फिर पोटेशियम हाइड्रोक्साइड या मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड या फिर आप अमोनियम हाइड्रोक्साइड ले लीजिए, ठीक है। <coughs> तो यहाँ पर क्या है कि जब आप इन एसिड को लेकर के एक वॉच ग्लास में जो है ड्रॉप बाय ड्रॉप वॉच दिखा, उसमें जो है ड्रॉप करते जाओ, फिर एक इंडिकेटर देखो कि आखिर क्या ऑब्जर्वेशन हमारा होता है, कलर कैसे चेंज होता है, red litmus to blue, blue to red कैसे चेंज होता है, ये आप ऑब्जर्व करो और यहाँ पर जो बॉक्स दिया है इसको आप लिखिए, ठीक है। जब आप रेड लिटमस को ब्लू लिटमस सोल्यूशन कन्वर्ट करते हैं या फिनाप्थलीन सोल्यूशन को आप मेथिल ऑरेंज सोल्यूशन में कन्वर्ट करते हैं तो क्या होता है। ऐसे ही जब हम बात करते हैं कि आखिर एसिड या Base कैसे रिएक्ट करता है मेटल से, तो होता क्या है यहाँ पर कि हम एक टेस्ट ट्यूब लेते हैं, टेस्ट ट्यूब में हमने जो है यहाँ पर डाल दिया है एक <clears throat> एक सेकेंड। अब यहाँ पर जो है हमने क्या लिया है, टेस्ट ट्यूब लिया है, टेस्ट ट्यूब में हमने डाल दिया है जो है एक आपका यहाँ पर टेस्ट ट्यूब में क्या क्या है देखो, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड का सोल्यूशन डालते हैं यहाँ पर हम, तो डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड का जब हम सोल्यूशन डालते हैं और फिर उसके बाद उसमें हम मिक्स करते हैं जिंक ग्रैन्यूल्स को, तो जिंक ग्रैन्यूल्स क्या करता है कि इससे रिएक्ट करके कौन सी गैस प्रोड्यूस करता है, हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करता है। और जो हाइड्रोजन गैस होता है इसे हम एक बी जो है सॉफ्ट सोल्यूशन के अंदर पास करते हैं तो हाइड्रोजन गैस निकलता है और जब आप उसको बर्न करते हो उस गैस को तो फिर वो गैस जो है एक आवाज़ निकलती है उससे पॉप साउंड, जिसको हम लोग जो है पॉप साउंड बोलते हैं। जब burning of hydrogen gas they are produce in the pop sound, ठीक है। तो हाइड्रोजन गैस जो है कौन सा साउंड प्रोड्यूस करता है, पॉप साउंड प्रोड्यूस करता है। तो यहाँ पर हमने जिंक ग्रैन्यूल्स का जो है एसिड को चेंज कर दो, आप कोई दूसरा एसिड ले लो, जैसे आप नाइट्रिक एसिड ले लो या फिर हाइड्रोक्लोरिक एसिड ले लो या फिर एसिटिक एसिड सोल्यूशन लेकर के आप, आप जो है जिंक ग्रैन्यूल्स डालो, देखो क्या चेंजेज होता है। तो ये भी एक्टिविटी आप करके देख सकते हो। तो यहाँ पर सिंपल तरीका है कि जब हम जो है किसी भी एसिड का किसी मेटल के साथ रिएक्शन कराते हैं तो salt और हाइड्रोजन गैस का फॉर्मेशन होता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि हाइड्रोजन गैस का फॉर्मेशन कब होता है, जब आप किसी एसिड का मेटल के साथ रिएक्शन कराते हो तो फिर वहाँ पर जो है क्या फॉर्मेशन होता है, salt गैस, हाइड्रोजन गैस का फॉर्मेशन होता है। अब यहाँ पर <clears throat> अगर हम बात करें जैसे जिंक ग्रैन्यूल्स को अगर हम किसी Base के साथ रिएक्शन कराते हैं, जैसे यहाँ पर अगर हमने Base लिया है तो एन ए ओ एच, इसको सोडियम हाइड्रोक्साइड बोलते हैं, और जब जिंक ग्रैन्यूल्स का हम N A O H means base के साथ रिएक्शन कराते हैं तो यहाँ पर जिंकेट का फॉर्मेशन होता है, सोडियम जिंकेट का फार्मूला होता है N A two Z N O two, ठीक है। तो ये जो है आपका सोडियम जिंकेट का फार्मूला होता है। और फिर उसके बाद यहाँ पर क्या निकलती है, हाइड्रोजन गैस भी निकलता है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन गैस भी फॉर्मेशन हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद हम बात करते हैं how do metal carbonate and metal hydrocarbonates react with acid. कैसे मेटल कार्बोनेट जो है रिएक्ट करता है मेटल हाइड्रोकार्बोनेट से जो है किसी एसिड के साथ। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं कि टेस्ट ट्यूब लेते हैं, दो हमने यहाँ पर टेस्ट ट्यूब लिया और टेस्ट ट्यूब को जो है ए और बी एक सॉल्यूशन टेस्ट ट्यूब नाम दे दिया। अब इसमें क्या करते हैं, फाइव ग्राम हम sorry zero point five gram हम क्या लेते हैं, हम लेते हैं यहाँ पर सोडियम कार्बोनेट। क्या लेते हैं, सोडियम कार्बोनेट जो है हमने कितना लिया है, ज़ीरो पॉइंट फाइव ग्राम एक टेस्ट ट्यूब ए में, ठीक है। फिर उसके बाद हमने जो है सोडियम हाइड्रोजन बाइकार्बोनेट हमने लिया है जो है कितना, टेस्ट ट्यूब बी में जो है इतना ही पॉइंट फाइव ग्राम ही हम अप्रॉक्स ले लेते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट। अब सोडियम बाइकार्बोनेट की अगर हम बात करें तो सोडियम बाइकार्बोनेट का फार्मूला होता है सोडियम बाई, अब देखो नाम से ही पता है बाई की, की बात कर रहा है तो भाई बाई का मतलब होता है एक, बीच में होना, ठीक है। तो सोडियम, अब यहाँ पर जो है N A two C O three होता है सोडियम कार्बोनेट, लेकिन बाई कार्बोनेट बोल दिया तो बीच में क्या लगा दो, हाइड्रोजन लगा दो, तो N A H C O three sodium bicarbonate, इसे हम क्या बोलेंगे, सोडियम बाई कार्बोनेट, ठीक है। अब क्या होगा कि इसी में हम जो है ऐड करते हैं dilute H C L, dilute hydrochloric acid. Dilute hydrochloric आप ऐड करोगे तो फिर क्या होता है, ऑब्जर्वेशन क्या होगा ये भी देख लो। फिर उसके बाद अब इसमें क्या पास करते हैं आप, इसमें आप जो है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का जो है सोल्यूशन पास करते हैं गैसियस फॉर्म में। तो यहाँ पर जो है देखो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सोल्यूशन भी है जो हम किससे पास कर रहे हैं, एक जो है दूसरे टेस्ट ट्यूब से पास कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या फॉर्मेशन होता है कि टेस्ट ट्यूब ए में जब हम सोडियम कार्बोनेट का एच सी एल के साथ रिएक्शन कराते हैं, टेस्ट ट्यूब ए में जब हम सोडियम कार्बोनेट का एच सी एल के साथ रिएक्शन कराते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, हमारा यही बॉन्ड क्या होगा, ब्रेक होगा और यहाँ पर ये ब्रेक होगा। तो अब ये एन ए और सी एल क्या बना देगा, salt का फॉर्मेशन होगा, और हाइड्रोजन और सी ओ थ्री जो है यहाँ पर क्या बना देते हैं, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन करते हैं। और यही जब आप सोडियम बाइकार्बोनेट लेते हो, सेकेंड टेस्ट ट्यूब की बात से बी की टेस्ट ट्यूब की बात करें तो यहाँ पर क्या है, सोडियम बाइकार्बोनेट जब हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ बाइकार्बोनेट लेते हैं तो सोडियम बाइकार्बोनेट में क्या होता है कि यहाँ पर एक मोल एन ए, दो मोल एन ए सी एल बनता है, लेकिन जब सोडियम बाइकार्बोनेट लेते हैं तो यहाँ पर केवल एक मोल salt का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो ये भी हो गया। और जब उसी में आप कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी पास करते हो, जब कैल्शियम, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम लोग लाइम वाटर बोलते हैं, क्या बोलते हैं, लाइम वाटर, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अब आप लोग ज़रा ये बताओ ये कि क्विक लाइम या लाइम स्टोन हम किसको बोलते हैं, ये आपको आंसर भेजना है, ठीक है। फिर उसके बाद जब हम लाइम वाटर को कार्बन डाइऑक्साइड के साथ पास करते हैं तो वाइट प्रेसिपिटेट हमको मिलता है किसका, कैल्शियम कार्बोनेट का प्लस वाटर का फॉर्मेशन होता है। तो ये आपका जो है रिएक्शन हो गया, सेकेंड एक्टिविटी हो गई। ऐसे ही जब हम इसी कैल्शियम कार्बोनेट का, अब देखो यहाँ पर क्या होता है कि जब हम कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सेस में पक-, पास कर दें तो on passing excess carbon dioxide on the following reaction, तो यहाँ पर क्या बनता है कि soluble in water calcium bicarbonate का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पर जब हम कैल्शियम कार्बोनेट को वाटर और सी ओ टू के प्रेजेंस में रिएक्शन कराते हैं तो कैल्शियम बाइकार्बोनेट का फॉर्मेशन होता है।
अब हम बात करें अगर लाइम स्टोन, चौक या फिर मार्बल, ये डिफरेंट फॉर्म के कैल्शियम कार्बोनेट होते हैं और सभी मेटल जो होते हैं कार्बोनेट के वो हाइड्रोजन कार्बोनेट से रिएक्ट करके एसिड के साथ करके रिएक्शन करके salt और सी ओ टू और वाटर का फॉर्मेशन करते हैं। तो ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, <clears throat> इसको भी देख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें लाइम स्टोन का, लाइम स्टोन यहाँ पर लिखा है limestone, chalk, marble, different form of calcium carbonate, all metals carbonate, hydrogen carbonates react with acid. किसके साथ? एसिड के साथ रिएक्ट करके क्या देता है ये? करस्पॉन्डिंग salt देता है और सी ओ टू और वाटर का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो मेटल कार्बोनेट या मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट का जब हम किसी एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं तो salt, सी ओ टू और वाटर का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो आज इतना ही, बाकी नेक्स्ट टाइम पे हाँ इसके एक्सरसाइज के जितने भी क्वेश्चन हैं उसको सॉल्व करिए और कोई भी डाउट होता है उसको पूछिए। धन्यवाद।